पाकिस्तान बन गया है। उन्होंने यह कहा कि मैं कोई राजनीतिक झंडा लेकर नहीं जा रहा था, केवल तिरंगा। ममता बनर्जी को राष्ट्र विरोधी भी कहा।
देखिए, ऐसे संकेत तो बहुत दिनों से मिल रहे थे। ममता दीदी ने पश्चिम बंगाल में अब दुर्गा पूजा का विसर्जन यात्रा जाए तो उसको ना होने देना। हर प्रकार से यदि आप देखें तो लॉ एंड ऑर्डर, कानून और व्यवस्था पश्चिम बंगाल में चरमराई हुई है। अब देश का तिरंगा लेकर के जाने में भी ममता दीदी के लोगों को दिक्कत है। मुझे लगता है कि ममता दीदी को आत्ममंथन करने की आवश्यकता है। आप जिस संविधान की दुहाई देती हैं, जिस लोकतंत्र के माध्यम से आप चुन के आई हैं, उन्हीं लोकतंत्र के सिद्धांतों के साथ इस प्रकार का आप अपमान कर रहे हैं, ये पश्चिम बंगाल की जनता और देश की जनता माफ नहीं करेगी।
भाजपा ने राज्य में 19 लाख नौकरियाँ देने की बात कही थी, क्या उन्होंने 19 नौकरियाँ भी दी? इसी तरह उन्होंने देश में दो करोड़ नौकरियाँ देने की बात कही थी, लेकिन केवल 80 लाख नौकरियाँ दी। जब से हमने सरकार बनाई है, रोजगार और युवाओं के भविष्य से जुड़े मुद्दे पर ध्यान दिया जा रहा है। हिंदू, मुस्लिम और मस्जिद, मंदिर और मस्जिद जैसे मुद्दों पर तभी चर्चा हुई जब भाजपा सत्ता में थी। समाज में तब बोई गई थी नफरत की बीज। बिहार के डिप्टी सीएम Tejashwi Yadav ने बात कही।
नहीं, देखिए, ऐसा है कि Tejashwi Yadav जी ने सत्ता में आने के बाद ही उन्होंने यह भी कहा कि हमने तो वादा ये किया था कि हम जब मुख्यमंत्री बनेंगे तब हम दस लाख नौकरी के निर्णय को मंजूरी देंगे। अभी हम उप मुख्यमंत्री हैं, तो सब कुछ जो है उनके बनने पर निर्भर करता है क्या? देखिए, मुझे ये बात समझ में नहीं आती है। राष्ट्रीय जनता दल का जो शासनकाल रहा है, हम वो दिन अभी भी भूले नहीं हैं। और अभी भी तेजस्वी जी जब से सरकार में आए हैं, मुझे लगता है कि इस प्रकार से अपनी बातों से मुकरना, अपनी बातों पे यू टर्न लेना, अब यू टर्न का तो मुझे लगता है कि उनको अनुभव हो गया है। यू टर्न बाबा के साथ वो डिप्टी सीएम है, तो इस बार नौकरी हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, इंडस्ट्री हो, कनेक्टिविटी हो, एक जिम्मेदार नेता की तरह आपको बिहार की आकांक्षाओं और अपेक्षाओं के अनुरूप उतरना होगा। इस प्रकार की अनर्गल बयानबाजी, झूठ और वादा खिलाफी के राजनीति से बचना होगा।
पीआईएफ जैसे पीएफआई जैसे भारत विरोधी संगठन तेजस्वी नीतीश कुमार के बीच सेतु थे टाई अप के लिए। बिहार के भाजपा प्रमुख संजय जायसवाल ने बड़ा आरोप लगाया है।
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से जिस प्रकार से आते ही जो बयानबाजी हो रही है, जो कुछ सरकार ने ऐसे निर्णय लिए हैं, ये निश्चित रूप से चिंताजनक है और संकेत ठीक नहीं है।
जिस प्रकार का ट्वीट तेजस्वी जी ने किया है गिरिराज जी के संदर्भ में और उन्होंने चोटी और चोटी वालों को अपमानित किया है, तो मुझे लगता है कि ये बिल्कुल अपने पिताजी के नक्शे कदम पे चल रहे हैं। इनके पिताजी को भी भूरा बाल से एलर्जी था, उन्होंने कह दिया भूरा बाल साफ करो। अब मुझे लगता है कि तेजस्वी जी इसी मन मंशा से आए हैं कि सारे के सारे चोटी वालों को साफ करना चाहते हैं। सर्व समाज की राजनीति, आप सरकार में आए हैं, सरकार किसी एक जाति ने, एक परिवार ने बना करके आपको नहीं दी है। बिहार के 12 करोड़ लोगों ने आपको सरकार बना करके दी है और उसमें सभी जाति के, सभी धर्म के, सभी पंथ के, सभी संप्रदाय के लोग हैं। हम आपसे विनम्रतापूर्वक आग्रह करेंगे कि इस प्रकार की ओछी हल्की सतही बयानबाजी से बचें और समाज के सर्वांगीण विकास के लिए काम करें तो ज़्यादा अच्छा होगा।
खुदरा मुद्रा स्फीति जुलाई में पाँच महीने के निचले स्तर 6.71 पर आई। जून में आईआईपी 12.3 प्रतिशत बढ़ी।
देखिए, निश्चित रूप से हम लोगों के लिए महंगाई का मुद्दा और फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी, वित्तीय जिम्मेवारी का मुद्दा हमारे लिए एक सर्वोच्च प्राथमिकता है। और ये इस बात से ही पता चलता है कि अभी भी, या वो कोविड का समय हो या कोविड के बाद भी इकोनॉमिक रिकवरी का साम, वी शेप्ड रिकवरी की हम लोगों ने बात की थी और प्रधानमंत्री जी का आत्मनिर्भर भारत पैकेज भी 20 लाख करोड़ का था, तो इन नीतियों के वजह से, इन पॉलिसी डिसीजंस की वजह से आज एक स्टेबल, एक स्थिर स्थिति में हमारी इकॉनमी आई है। और आने वाले समय में, जैसा कि माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने भी कहा है कि we will achieve a stable inflation rate. RBI के तय नियमों के अंतर्गत ही हम लोग हैं। हम कांग्रेस का वो समय भूले नहीं हैं जब इन्फ्लेशन डबल डिजिट 10% तक भी इन्फ्लेशन पहुंचा था कांग्रेस के शासनकाल में, हमें ये भूलना नहीं चाहिए। तो अभी स्थिति स्थिर है और आने वाले समय में वित्तीय स्थिति, महंगाई का जो दर है वो और स्थिर होगा और, और कम होगा।
केंद्र ने कोविड की सलाह जारी है की है क्योंकि मामले बढ़ने लगे हैं। उन्होंने कहा है कि स्वतंत्रता दिवस पर बड़ी सभाओं से बचें।
नहीं, निश्चित रूप से अभी केंद्र सरकार का स्वास्थ्य मंत्रालय इस सिचुएशन को बहुत ही क्लोजली मॉनिटर कर रहा है और हम जानते हैं कि किस प्रकार 200 करोड़ का जो डोज है वो भी हम पूरा कर चुके हैं और आज भारत के नागरिकों के पास सुरक्षा कवच है वैक्सीनेशन के रूप में। सुरक्षा कवच की बात हो, सेफ्टी प्रोटोकॉल की बात हो, केंद्र सरकार आज से नहीं, मुझे आज भी याद है कि जैसे ही कोविड महामारी ने हमारे देश में दस्तक दी थी तो मार्च 2020 से लेकर के अब तक मास्क, वैक्सीनेशन, हर प्रकार से हमारी मुस्तैदी से तैयारी पूरी है। इस बार भी सुरक्षा कवच हमारे देश के नागरिकों के पास ऑलरेडी है, लेकिन आने वाले समय में हर एक सेफ्टी प्रोटोकॉल का ध्यान सरकार की तरफ से रखा जाए और समाज में भी इस बात का ध्यान रखा जाए तो ये हमारे देश के लिए अच्छा होगा।